हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी क्रिस्पी कचौड़ी और इस कचौड़ी को हम थोड़े से सूजी और दो उबले आलू से बना करके तैयार करेंगे। और यह कचौड़ी बहुत ही कम समय में थोड़े से सामान से झटपट बन करके तैयार हो जाती है। ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनती है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इस कचौड़ी को बड़े बच्चे सभी पसंद करेंगे। तो देर किस बात की, चलिए बनाते हैं फटाफट थोड़े से सूजी और दो उबले आलू से बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी क्रिस्पी कचौड़ी। तो कचौड़ी बनाने के लिए यहाँ पे हमने पैन को मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे 100 ग्राम सूजी। जितना हम इसमें सूजी डाल रहे हैं उतना ही हम इसमें पानी डाल लेंगे। पानी बहुत ज्यादा नहीं डालना है, नहीं तो जब हम इसका डो बनाएँगे तो डो गीला हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार नमक। तो अब इसको हम चला करके मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। सूजी पकने में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में सूजी पक जाती है। तो देखिए सूजी पकी चली है, थोड़ी देर और इसको हम चला करके पका लेंगे। तो देखिए अब सूजी बहुत अच्छे से पक गई है, पैन को छोड़ दी है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसको हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। तो देखिए अब ये ठंडा हो गया है। तो अब इसको हम हाथ से मसल करके इसका सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो इसको हमने हाथ से मसल करके अच्छे से सॉफ्ट डो बना लिए हैं। अब इसको हम हटा देंगे साइड में। अब हम कचौड़ी बनाने के लिए बनाएँगे चटपटा आलू मसाला। तो सबसे पहले अब हम पैन में डाल लेंगे आधा चम्मच तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल अब अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे चौथाई चम्मच साबुत जीरा और जीरा को हम अच्छे से चटकने देंगे। तो जीरा अब अच्छे से चटक गया है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे चौथाई चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, Barik Kati Hui एक hari mirch, 10 से 12 कढ़ी पत्ता। अब इनको हम चला करके गोल्डन ब्राउन होते तक पका लेंगे। तो तड़का अब अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला, चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसको भी हम अच्छे से चला लेंगे। और यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज की आलू को पहले से ही उबाल करके अच्छे से मैश करके रख लिए थे। तो अब इसमें हम डाल देंगे मैश किए हुए आलू को। तो देखिए हमने इसमें पूरे मैश किए हुए आलू को डाल दिए हैं। अब इसमें हम डाल लेंगे स्वादानुसार नमक। अब इसको हम चला करके दो से तीन मिनट तक आलू को अच्छे से पका लेंगे। आलू मसाला को दो से तीन मिनट अच्छे से चला करके मसाले के साथ पका लेंगे। तो कचौड़ी का मसाला बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा खाने में और सौंधा सौंधा भी लगेगा। तो आलू मसाला बन करके हो गया है तैयार। तो अब इसमें हम डाल लेंगे थोड़ी सी Barik Kati Hui Hari dhaniya Patti और इसको हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो इसमें हमने धनिया पत्ती को भी अच्छे से मिला लिए हैं। अब इसको हम हटा देंगे साइड में। हाथ में थोड़ा सा तेल लगा करके अब यहाँ से हम लेंगे एक पूड़ी के बराबर डो और इसको हम हाथ से गोल गोल घुमा करके इसकी सबसे पहले लोई बना लेंगे। तो देखिए इसकी हमने लोई बना ली है। तो अब इसको हम दोनों हाथ से घुमाते हुए इसकी कटोरी बना लेंगे। तो देखिए इसकी हमने कटोरी बना लिए हैं। अब इसमें हम रख देंगे दो चम्मच के बराबर आलू मसाला। आप मसाले को अपने हिसाब से कम या ज्यादा भर सकते हैं। तो अब इसको हम चारों तरफ से अच्छे से आटे को दबा लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें कचौड़ी बना करके तैयार कर लेना है। अब इसको हम हाथ से दबा करके चिपटा कर लेंगे और दोनों हाथ से गोल गोल घुमा करके थोड़ा सा फैला लेंगे। जैसे हम पूड़ी बनाते हैं भर के, वैसे ही हम इसकी कचौड़ी बना रहे हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें कचौड़ी बना लेना है। तो ऐसे ही हम पूरे डो से कचौड़ी बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने पूरे डो से कचौड़ी बना लिए हैं। यहाँ पे पहले से ही पैन में थोड़ा सा तेल डाल करके गर्म होने के लिए रख दिए थे। तो तेल अब अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम एक एक करके कचौड़ी को डाल देंगे। एक बार में जितनी कचौड़ी आएगी हम उतने को डाल लेंगे। बाकी बचे हुए कचौड़ी को हम दूसरी बैच में डाल करके डीप फ्राई करेंगे। तो देखिए हमने एक एक करके पूरी कचौड़ी को डाल दिए हैं। अब इसको हम एक तरफ से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होते तक सेक लेंगे। फिर इसके बाद हम इसको दूसरे तरफ से पलट करके सेकेंगे। तो देखिए एक तरफ से अब गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी हो गई है कचौड़ी। तो अब इसको हम एक एक करके पलट लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छे से एक तरफ से सिक गई है। तो हमने एक एक करके पूरे कचौड़ी को पलट लिए हैं। अब दूसरे तरफ से भी हम कचौड़ी को अच्छे से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी होते तक सेक लेंगे। देखिए कितने अच्छे से कचौड़ी फूल रही है। तो हमने कचौड़ी को दोनों तरफ से अलट पलट करके सेक लिए हैं। अब इसको हम एक एक करके निकाल लेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आया है कचौड़ी को और बहुत ही क्रिस्पी बनी है कचौड़ी। को हम एक एक करके निकाल लेंगे। तो फाइनली थोड़े से सूजी से बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी क्रिस्पी कचौड़ी बनके हो गई है रेडी। तो अब इसे हम गर्मा गर्म खट्टी मीठी चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।